Welcome to Green Island. इस वीडियो में हम जानेंगे बेहतरीन वायु शुद्ध करने वाले इंडोर पौधे। इससे पहले जान लेते हैं वायु में उपस्थित प्रदूषकों के बारे में। Formaldehyde, यह facial tissue paper, paper bag, paper towel, wax paper, synthetic कपड़े आदि में पाया जाता है। इनके कारण किसी को भी नाक, मुंह और गले में जलन हो सकती है। सीवियर केसेस में फेफड़ों में सूजन हो सकती है। Xylene, यह चमड़े, rubber, तंबाकू के धुएं और गाड़ियों से निकलने वाले धुएं में पाया जाता है। Xylene मुंह और आंख और गले में जलन पैदा कर सकता है। सिरदर्द, चक्कर, भ्रम, हृदय की समस्याएं, यकृत और गुर्दे की क्षति, यहाँ तक कि coma भी कर सकता है। Ammonia, floor wax, खिड़की साफ करने वाले क्लींजर, खुशबूदार पदार्थों और खाद में पाया जाता है। यह आंखों में जलन, खांसी और गले में खराश पैदा कर सकता है। Sulphur Dioxide, यह कारखानों में ईंधनों के जलने से बनता है। हवा में इसकी उपस्थिति फेफड़ों, गलों और नाक में जलन पैदा कर सकती है। यह अस्थमा के लोगों के लिए बहुत हानिकारक है। पहला पौधा ऑर्किड। ऑर्किड बहुत लोकप्रिय इंडोर पौधा है। यह विभिन्न प्रकार के वातावरण में जीवित रह सकता है। ऑर्किड पौधों को आसानी से मेंटेन कर सकते हैं। इन्हें 15 से 30 डिग्री तापमान पसंद है। इन्हें अत्यधिक गर्म या ठंडा मौसम पसंद नहीं है। इन्हें कम पानी चाहिए होता है। ऑर्किड हवा से Xylene और टोलुइन को साफ करने में प्रभावी हैं। नेक्स्ट पौधा है chinese evergreen. इसे aglaonema भी कहते हैं। यह कम रोशनी और सूखा सहन कर सकते हैं। यह बिगिनर्स के लिए अच्छा पौधा है। यह इंडोर हवा को गुणवत्ता एवं स्वस्थ बनाता है। ध्यान देने वाली बात यह है कि इसमें कुछ तत्व जहरीले हो सकते हैं जो आपके पेट्स को नुकसान पहुंचा सकते हैं। तीसरा पौधा है ड्रैगन या dracaena marginata. Dracaena marginata पौधे बहुत उपयोगी वायु साफ करने वाले पौधे हैं। ये आपके घर में उपस्थित जहरीली पदार्थों को हटाते हैं, जैसे Xylene, ट्राइक्लोरोएथिलीन और Formaldehyde. ये जहरीले पदार्थ फर्नीचर पॉलिश, वार्निश या हेयर स्प्रे में होते हैं जो इंडोर हवा में फैल जाते हैं। dragon tree कम रोशनी को सहन कर सकता है, इसलिए आप इसे अपने कार्यालय या घर में भी रख सकते हैं। नेक्स्ट पौधा है spider plant या chlorophytum. यह एक हाउस प्लांट है जिसकी देखभाल आसानी से की जा सकती है। इसे ब्राइट इनडायरेक्ट सनलाइट चाहिए होती है। यह इंडोर हवा में बेंजीन, Formaldehyde या आदि हानिकारक प्रदूषकों को समाप्त करता है। spider plant को दलदली मिट्टी पसंद नहीं है, अतः इसकी मिट्टी थोड़ी सूखने दें। यह आपके पेट्स के लिए सुरक्षित हाउस प्लांट है।
नेक्स्ट पौधा है sansevieria और snake plant. इसे Mother-in-Law's Tongue के नाम से भी जाना जाता है। यह एक लोकप्रिय वायु शुद्ध करने वाला पौधा है जो हवा से Formaldehyde को फिल्टर करता है। Formaldehyde आमतौर पर सफाई उत्पादकों जैसे हाइजीन प्रोडक्ट्स, पर्सनल प्रोडक्ट्स में पाया जाता है। snake plant एक सक्यूलेंट है जो बिगनर्स के लिए बहुत अच्छा है। यह कठिन वातावरण में भी रह सकता है, जैसे हाई से लो टेम्परेचर और प्रकाश में। इसे ज़्यादा पानी ना दें, 10 से 15 दिन में इसे पानी दें। नेक्स्ट प्लांट है peace lily या spathiphyllum. एक बेहतरीन वायु शुद्ध करने वाला पौधा है। इसमें कार्बन मोनोऑक्साइड और Formaldehyde जैसी जहरीले गैसों से लड़ने की क्षमता होती है। इसकी देखभाल करना आसान है। अगर इनकी पत्तियां पीली या झड़ने लगें तो इन्हें पानी दें। ये मनुष्यों एवं पालतू जानवरों के लिए थोड़ा जहरीला हो सकता है, अतः इन्हें छूने के बाद अपने हाथ धोएं। नेक्स्ट है फाइकस बेंजामिन। इसे weeping fig भी कहते हैं। यह प्रदूषकों को हटाने के लिए एक और बेहतरीन पौधा है जो ट्राइक्लोरोएथिलीन, बेंजीन, Formaldehyde और Xylene तत्वों को हटाता है जो कारपेंटिंग फर्नीचर में होते हैं। यह बहुत संवेदी पौधा है और यदि आप अपनी पानी देने की आदतों या उनके स्थान को अक्सर बदलते हैं तो उनकी पत्तियां पीली या गिर सकती हैं। अधिकांश फाइकस ब्राइट इनडायरेक्ट सनलाइट पसंद करते हैं। इसकी मिट्टी सूखने पर ही इसे पानी दें। नेक्स्ट है जेसी कॉम्पैक्टा और जेनेट क्रैक कॉम्पैक्टा। हवा से बेंजीन, ट्राइक्लोरोएथिलीन जैसे हानिकारक पदार्थों को हटाने में मददगार है। इसका कॉम्पैक्ट आकार और स्वच्छ हवा देने की क्षमता इसे एक डिसेंट हाउस प्लांट बनाती है। इसे भी और पौधों की तरह इनडायरेक्ट सनलाइट पसंद है। इसे ज़्यादा पानी ना दें, इसकी जड़ें ज़्यादा पानी से खराब हो सकती हैं। नेक्स्ट पौधा है Kentia palm. Kentia palm एक और शक्तिशाली वायु शुद्ध करने वाला पौधा है जो बेंजीन जैसे खतरनाक प्रदूषकों को समाप्त कर सकता है, जो कि वार्निश, पेंट, गैसोलीन और डिटर्जेंट में पाया जाता है। यह पौधा अर्ध छायादार क्षेत्र में रखा जा सकता है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई हो। Thanks for watching.